Hello student, myself Rekha Yadav. Now we are going to study chapter second. तो अब हम हमारा फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट हो गया था। फर्स्ट चैप्टर क्या था? क्लाउड्स। तो हमारा फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट हो गया था। अब हम नेक्स्ट सेकंड सेकंड चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। तो the name of chapter hello and good morning. तो हमारे जो चैप्टर सेकंड है उसका नेम क्या है? Hello and good morning. About the chapter, this chapter tells about some magic words like hello and good morning. तो इस चैप्टर में हम क्या जानेंगे, क्या समझेंगे? इस चैप्टर से हम हेलो एंड गुड मॉर्निंग के बारे में जानेंगे। जैसे कि हम किसी से फर्स्ट मिलते हैं, एक दूसरे से मिलते हैं तो हम हेलो हाय करते हैं एंड गुड मॉर्निंग बोलते हैं। जैसे आप टीचर्स से मिलते हैं तो आप क्या करते हैं, उन्हें फर्स्ट गुड मॉर्निंग बोलते हैं। जैसे कि आप मॉर्निंग में मिलेंगे तो आप उन्हें गुड मॉर्निंग बोलेंगे। मॉर्निंग मीन्स क्या होता है? सुबह, ओके। और जैसे आप शाम को मिलेंगे तो क्या बोलेंगे? Good evening. ऐसे ही जो वर्ड्स होते हैं उनके बारे में इस चैप्टर में बोलेंगे, ओके, समझेंगे। तो स्टार्ट करते हैं students. Naman Naman and Deepti study in class first. तो जो नमन एंड दीप्ति हैं, आपको पिक्चर्स में दो गर्ल एंड बॉय दिख रहे होंगे। तो जो बॉय है उसका नेम क्या दिया है इसमें? नमन। और जो गर्ल है उसका नेम क्या दिया है? दीप्ति। तो Naman and Deepti study in class. जो नमन और दीप्ति हैं वो किस क्लास में पढ़ते हैं, स्टडी करते हैं? वो फर्स्ट क्लास में स्टडी करते हैं, पढ़ते हैं, okay. Every morning they go to school together. वो हर सुबह साथ में स्कूल जाते हैं। टुगेदर मीन्स क्या होता है? साथ में। गो टू स्कूल टुगेदर। तो जो नमन और दीप्ति हैं वो साथ साथ स्कूल जाते हैं हर सुबह। When they meet in the morning, जो when means क्या होता है? जब, वे दे मीन्स क्या होता है? We meet in the morning. तो वे सुबह सुबह जब मिलते हैं, मीट मीन्स मिलना, तो जब वे सुबह सुबह मिलते हैं तो क्या करते हैं? They introduce each other. Introduce means क्या होता है? इंट्रोडक्ट होता है परिचय देना, एक दूसरे को अपना नाम बताना, तो क्या हो जाएगा ये? परिचय देना, ओके। तो they introduce each other. Each other meanings क्या होगा? एक दूसरे को इंट्रोडक्ट करते हैं, मतलब एक दूसरे को परिचय देते हैं। तो आप फर्स्ट देखेंगे, फर्स्ट जो दीप्ति है वो कह रही हैं, क्या बोल रही हैं? जो येलो बॉक्स है पहला वाला उसमें दिया है हेलो I am Deepti. तो जो दीप्ति हेलो कह रही हैं नमन से एंड अपना नेम बता रही हैं, अपने आप को इंट्रोड्यूस कर रही हैं, I am Deepti.
सेकंड है हेलो I am नमन। तो जो सेकंड येलो बॉक्स है उसमें नमन कह रहे हैं hello I am Naman. Naman खुद को इंट्रोड्यूस कर चुकी हैं, दीप्ति कर चुकी हैं। और नेक्स्ट दीप्ति बोल रही हैं। नेक्स्ट वाले बॉक्स में देखेंगे हम, थर्ड वाला क्या है, nice to meet you Naman, let us be friend. तो नमन, नमन तुमसे मिलकर अच्छा लगा। नाइस टू मीट क्या मतलब क्या होता है, तुमसे मिलकर अच्छा लगा। Nice to meet you Naman, let us be friend. अब से हम दोस्त हैं। फ्रेंड मीन्स क्या होता है, दोस्त, आप सभी के भी होंगे। नाइस टू, अब नमन बोलते हैं, फोर्थ नंबर का बॉक्स है, nice to have you as a friend Deepti. तो जो नमन है वो कह रहे हैं कि अब से हम दोस्त हैं, तो दीप्ति बोल चुकी हैं। तो जो नमन है वो कह रहा है कि तुम, तुम्हें दोस्त के रूप में पाकर मैं बहुत ही खुश हूँ। Nice to have you as a friend Deepti. Okay, next है वो जब स्कूल पहुँच जाते हैं तो वो अपनी मैडम से क्या कहते हैं, गुड मॉर्निंग मैडम। ओके, और मैडम रिप्लाई में क्या कहती हैं, उन्हें वापस रिप्लाई देती हैं गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन। नेक्स्ट नीचे देखेंगे हम, children would you like to be friends with Deepti and Naman. तो आप इसमें क्या है, would you like to be friends with Deepti and Naman. तो आप सभी के भी फ्रेंड्स हैं ना बच्चों। चिल्ड्रंस मीन्स क्या होता है, बच्चों। ओके, तो स्टूडेंट्स आप सभी के भी फ्रेंड्स होंगे, लाइक कैसे दीप्ति और नमन के जैसे, जैसे आप सभी साथ साथ स्कूल आते होंगे। अभी तो स्कूल बंद है, लेकिन आपको जब भी आप स्कूल आएंगे तो आप साथ साथ आएंगे, अपने फ्रेंड्स के साथ आएंगे। तो जैसे नमन दीप्ति साथ साथ आए हैं स्कूल, वैसे आप भी आओगे। ओके, नेक्स्ट क्या दिया है लाइन में, they respect their elder and love their friend. वो अपने जो एल्डर हैं, बड़े हैं, एल्डर मीन्स क्या होता है, बड़े बुज़ुर्ग, उनकी क्या करते हैं, रिस्पेक्ट करते हैं, सम्मान करते हैं। एंड अपने फ्रेंड्स को क्या करते हैं, लव करते हैं, यानी प्रेम करते हैं। Okay, love their friends. Learn to be good manner like Deepti and Naman. तो हमें भी दीप्ति एंड नमन, नमन के जैसे गुड मैनर सीखने चाहिए। ओके, आप सभी भी मैनर्स को ध्यान में रखें। ओके, जैसे दीप्ति और नमन एक दूसरे को किस काइंडफुली इंट्रोड्यूस करते हैं। नेक्स्ट वो अपनी मैं स्कूल पहुंचकर आप सभी भी टीचर्स को गुड मॉर्निंग बोलते हैं, अपने एल्डर्स को रिस्पेक्ट देते हैं। ऐसे ही दीप्ति और नमन की तरह हमें भी रहना चाहिए। ओके, ये हमारा चैप्टर कंप्लीट होता है। नेक्स्ट हम एक्सरसाइज देखेंगे।
तो फर्स्ट क्या है, वर्ड वाइज देखेंगे फर्स्ट। तो पहला वर्ड क्या दिया है, रिस्पेक्ट। रिस्पेक्ट मीनिंग क्या होता है, सम्मान, टू ऑनर। तो रिस्पेक्ट मीनिंग क्या हो गया, सम्मान। नेक्स्ट है मैनर। मैनर मीन्स क्या होता है, किसी भी कार्य को करने का तरीका। जैसे हम कोई काम करते हैं उसे अच्छे तरीके से करेंगे तो वो मैनरफुली कहलाएगा। ओके, तो the way in which a thing is done, तो जिस तरीके से हम किसी काम को करते हैं वो हमारा मैनर होता है। जैसे हमें आ, आ, कैसे बात करनी चाहिए है, किसी से रिस्पेक्ट देखकर कैसे बात करते हैं, देन उनको हमारे हमारा बोलना उनसे उन्हें कैसा लगता है वो हमारे मैनर्स में आता है। ओके, नेक्स्ट है एल्डर। तो एल्डर क्या होते हैं, बड़े बुजुर्ग, जो हमारे घर के बड़े बुजुर्ग होते हैं उन्हें एल्डर बोलते हैं। ओल्डर और senior in a family. Older means क्या होता है, ओल्डर मीन्स होता है जो हमारे बुज़ुर्ग होते हैं वो, और सीनियर यानी बड़े, तो वो हमारे क्या कहलाते हैं, एल्डर। इन्हें वन वर्ड में क्या बोल देंगे, एल्डर। ओके, तो ओल्डर और senior is a family. Next है इंट्रोडक्ट। इंट्रोडक्ट आपको पता होगा क्या होता है, इंट्रोडक्ट मीन्स परिचय देना। तो present by name to one another. तो हम इसकी डेफिनेशन कैसे कर सकते हैं कि एक दूसरे को हम जब मिलते हैं तो क्या करते हैं, फर्स्ट हम एक दूसरे का नाम पूछते हैं, उन्हें बताते हैं और अपना नाम बताते हैं और वो कहाँ रहते हैं और आप उनके पेरेंट्स कहाँ रहते हैं, पेरेंट्स क्या करते हैं, ये सभी बातें होती रहती हैं आप सभी के बीच में। आप अपने फ्रेंड से पूछते हैं तो ये सभी क्या हो जाएगा, हमारा इंट्रोडक्शन हो जाएगा, मतलब कि परिचय हो जाएगा, इंट्रोडक्ट कर देंगे हम। नेक्स्ट देखेंगे एक्सरसाइज है, choose and write the correct option. तो यहाँ पर जो हमें ऑप्शन जो सेंटेंस दिया दिए हुए हैं उनमें हमें करेक्ट ऑप्शन चॉइस करके फिलअप करने हैं। तो फर्स्ट इसमें कितने ऑप्शन दिए हैं, थ्री ऑप्शन दिए हैं, उनमें एक करेक्ट है जिस पर टिक करना है। ओके, तो फर्स्ट देखेंगे Naman and Deepti study in class first. तो कौन सा वाला करेक्ट हो जाएगा, ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नमन और दीप्ति किस क्लास में थे, फर्स्ट क्लास में थे। ओके, सेकंड है they respect their elder and love their friends. तो वो अपने एल्डर यानी बुज़ुर्गों का सम्मान करते थे और अपनी फ्रेंड्स से प्रेम करते थे। तो इसमें क्या आ जाएगा, फर्स्ट वाला ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, लव। ठीक है, बी वाले पे देखेंगे। कंप्लीट द फॉलोइंग सेंटेंस तो यहाँ पर जो सेंटेंस दिए हैं उन्हें कंप्लीट करेंगे। हमने फिल कर दिया है, आप सभी भी करेंगे। तो यहाँ पर जो फर्स्ट वाला है उसमें क्या करना है, my name is Rekha Yadav. तो यहाँ पर आप अपना अपना नाम लिखेंगे, सभी स्टूडेंट्स अपने अपने नेम फिल करेंगे। यहाँ पर हमने अपना नाम लिखा है, आप भी अपने अपने नेम लिखेंगे। सेकंड है I am a student. तो आप सभी स्टूडेंट्स हैं ना, तो यहाँ पर क्या फिल करना है हमें, स्टूडेंट। थर्ड नंबर का है I study in first class. तो आप सभी किस क्लास में हैं, फर्स्ट क्लास में हैं, तो यहाँ पर फर्स्ट क्लास फिल करना है। फोर्थ नंबर का है the name of my school is Moti children higher secondary school. तो आपके स्कूल का नेम क्या है, Moti children higher secondary school. तो यहाँ पर आप अपना स्कूल का नेम फिल कर देंगे। आप जो वीडियो को पोज कर कर इसे इसे जूम कर कर फिल कर लें, ओके। नेक्स्ट हमारे क्वेश्चन आंसर दिए हुए हैं, उन्हें भी आप क्या करेंगे, नोट डाउन कर लेंगे। आपको ये नोट करने हैं, ठीक है, अपनी नोटबुक में, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, what do they do when they meet in the morning. तो दे मीन्स क्या होता है, दे मीन्स होता है दे, what means क्या होता है क्या, do means करते हैं, when means जब, जब they meet in the morning. तो वे, दे मीन्स क्या होता है वे, वे कौन थे, नमन एंड दीप्ति। तो मीट मीन्स मिलना और मॉर्निंग यानी सुबह। तो जब वो सुबह एक दूसरे से मिलते हैं तो वे क्या करते हैं, तो आप सभी को पता है वो क्या करते हैं, एक दूसरे को इंट्रोड्यूस करते हैं, परिचय देते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, दे इंट्रोड्यूस ईच अदर, वो एक दूसरे को परिचय देते हैं। इंट्रोडक्ट मीन्स क्या होता है, परिचय देना। दे दे इंट्रोडक्ट ईच अदर, तो इसका आंसर ये कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट है सेकंड वाला क्वेश्चन देंगे, देखेंगे, what do they do when they reach the school. तो जब वो रीच मीन्स क्या होता है, पहुंचना। तो जब वो स्कूल पहुंचते हैं तो वो क्या करते हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, they stand up and say good morning for their teacher. जैसे कि हम सभी क्लासरूम में होते हैं तो कोई भी टीचर आता है तो हम क्या करते हैं, स्टैंड अप हो जाते हैं और क्या कहते हैं, good morning for their teacher, means अपने अपने टीचर्स को गुड मॉर्निंग बोलते हैं। तो ये इसका आंसर ये हो जाएगा, दे स्टैंड अप, वो खड़े होते हैं, and say good morning for their teacher, ठीक है। तो जो नमन दीप्ति हैं वो बहुत ही मैनर मैनर्स वाले बॉय एंड गर्ल हैं, तो आपको भी ऐसे मैनर्स सीखने चाहिए ना, नमन और दीप्ति की तरह। ये अपनी बुक का, इस चैप्टर का मोरल निकलता है कि हमें मैनर्स सीखने चाहिए, ओके।
आप सभी ये नोट कर लेंगे, ओके। और जो वीडियो में जो भी कुछ मिस्टेक्स हो, समझ नहीं आया हो, आप उसे कमेंट कर कर बता सकते हैं, ठीक है। Okay student, thank you for listening.